फ्रेंड्स, स्वागत आपका HOME TUITION CHANNEL पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम है वो धीरे-धीरे नज़दीक आ रहा है। तो ऐसे में विद्यार्थियों के सामने सबसे बड़ी समस्या यही है कि जो जीके का जो पोर्शन है, आपको पता है कि सबसे ज़्यादा जो, अ, वेटेज रहने वाला है एग्जाम में वो जीके का ही रहने वाला है। अगर 10-12 क्वेश्चन करंट अफेयर के हटा भी दें तब भी 38 से 40 क्वेश्चन अकेले सामान्य ज्ञान या सामान्य विज्ञान से ही आने वाले हैं। तो ऐसे में सबसे बड़ा सवाल यही हो जाता है कि कैसे इस कम से कम टाइम में हम ज्यादा से ज्यादा प्रिपरेशन करके जाएं कि एग्जाम में अच्छा परफॉर्मेंस हम कर सके दोस्तों। तो ऐसे इस क्रूशियल टाइम में दोस्तों एक सही किताब का चयन करना भी बहुत ज्यादा आवश्यक हो जाता है। वैसे तो मार्केट में बहुत सारी किताबें हैं सामान्य ज्ञान के ऊपर, करंट अफेयर के ऊपर, लेकिन आपका सही सिलेक्शन ही आपको एक्चुअल एग्जाम में सिलेक्शन की दौड़ में सबसे आगे रखेगा दोस्तों। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वो किताब कौन सी है जो आपके पास मस्ट भी होनी चाहिए, तो इस वीडियो को अंत तक देखते रहें दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको जनवरी से नवंबर तक की करंट अफेयर हमने तैयार कर दी है, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन विद की सॉल्यूशन हम नहीं देंगे, केवल क्वेश्चन है, ऑब्जेक्ट, अ, ऑप्शन है 4 और उसका आंसर है दोस्तों। तो जनवरी से अब तक की जो मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेयर है वो हमने पीडीएफ फॉर्मेट में तैयार कर दी है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप डेली एक मॉक टेस्ट दिल्ली पुलिस पैटर्न पे जो हम अपनी वीडियो में प्रोवाइड करते हैं वो नहीं, उसके अलावा हम आपको मॉक टेस्ट देने वाले हैं दोस्तों। तो अगर आप 100 मॉक टेस्ट देना चाहते हैं, प्रतिदिन एक मॉक टेस्ट आपको मिलेगा। 100 के 100 मॉक टेस्ट आपको एक साथ नहीं मिलेंगे, इस बात को ध्यान रखेंगे। एक मॉक टेस्ट आपको डेली मिलेगा या दो मॉक टेस्ट हम करेंगे, एग्जाम तक आपको 100 मॉक टेस्ट मिलेंगे ही मिलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा बहुत सारी पीडीएफ नोट्स है, जैसे कंप्यूटर की किताब है, अलग-अलग पब्लिकेशन की किताब हम देते हैं जीके के लिए, रीजनिंग के लिए, मैथ के लिए, करंट अफेयर के लिए, ठीक है। बहुत सारी अलग-अलग मैगजीन हम आपको प्रोवाइड करते हैं। तो अगर आप दिल्ली पुलिस के एग्जाम तक जनवरी से नवंबर तक की करंट अफेयर चाहते हैं और डेली 2 से 3 मॉक टेस्ट चाहते हैं और अन्य पीडीएफ जो भी आपके पास किताब नहीं है वो आप डिमांड करेंगे तो हम आपको पीडीएफ फॉर्मेट में दे देंगे दोस्तों। इन सब की जो पीडीएफ जो फीस है वो मात्र 100 रुपए है, ठीक है दोस्तों, 100 रुपए ओनली फीस है। करना क्या है आपको, इस नंबर पर nine four six eight one six four seven four two, इस नंबर पर किसी ने भी अगर फोन किया तो ब्लॉक हो जाएगा, कोई कॉल रिसीव नहीं होगी दोस्तों, ठीक है। आपको करना क्या है, इस नंबर पर आपको फोन पे या गूगल पे से पेमेंट करनी है 100 रुपए। पेमेंट का स्क्रीनशॉट लेना है और स्क्रीनशॉट हमें इस नंबर पर eight nine zero one zero two eight five eight, ठीक है, इस नंबर पे आपको पेमेंट का स्क्रीनशॉट भेजना है। जैसे आप स्क्रीनशॉट भेजेंगे उसके कुछ ही देर बाद हम आपको अपने आप ग्रुप में ऐड कर देंगे और आपको पीडीएफ हम प्रोवाइड कर देंगे। दोस्तों याद रखेंगे, आपकी सफलता ही हमारा उद्देश्य है, इसके अलावा हमारा कोई मकसद यहाँ पे नहीं हो जाता है दोस्तों। बात आगे समझ में? तो चलिए आप जानते हैं उस किताब के बारे में। दोस्तों आपने एक कहावत तो सुनी होगी कि 10 किताबों को एक बार पढ़ने से अच्छा है एक ही किताब को 10 बार पढ़ा जाए। जी हाँ दोस्तों, ये बात कहीं ना कहीं सच भी होती है, क्योंकि एक ही किताब को अगर हम 10 बार पढ़ते हैं तो जो तथ्य उस किताब में दिए जाते हैं, जो फैक्ट उस किताब में दिए जाते हैं, वो हमारे दिमाग में बस जाते हैं बिल्कुल परमानेंट दोस्तों। ठीक है, तो ऐसे में सही किताब का चयन करना भी आवश्यक हो जाता है दोस्तों। ठीक है, वैसे तो आपके पास लूसेंट की जो थ्योरेटिकल किताब है, सब्जेक्टिव किताब है, वो मेरे ख्याल से सबके पास होगी ही होगी, क्योंकि जीके का महासागर उस किताब को कहा जाता है। ठीक है, तो अगर आपने उस किताब को प्रिपेयर कर लिया है, लूसेंट वाली बुक को अच्छी तरीके से पढ़ लिया है, तो ऐसे में अब आपके सामने मैं आपको दो चॉइस दे रहा हूं दोस्तों, और दो चॉइस में से एक को मैं रिकमेंड करने वाला हूं, वो तो आपके ऊपर डिपेंड है आप कौन से लेके आएंगे। ठीक है, लेकिन मेरे अनुसार आपके पास दो में से एक किताब होनी चाहिए। पहली है किरण की ऑब्जेक्टिव दोस्तों, सामान्य ज्ञान ऑब्जेक्टिव जो कलेक्शन है एसएससी का वो यहां पे दिया गया है, और दूसरी जो किताब है वो है घटना चक्र दोस्तों। ठीक है, घटना चक्र एसएससी और लेटेस्ट है, मान लीजिए 2020 की किताब आपके पास है, 2020 का एडिशन आपके पास है, तो 2017, 18, 19 और 20 में जितने भी पेपर हुए हैं उनका क्वेश्चन कलेक्शन भी आपको इसमें मिलेगा दोस्तों। पीछे का तो मिलेगा ही मिलेगा, अब तक का आपको इसमें मिल जाएगा दोस्तों। आपको पता है कि दिल्ली पुलिस का जो एग्जाम है वो एसएससी कंडक्ट करवा रही है दोस्तों, और एसएससी आपको पता है रिपीटेड क्वेश्चंस के लिए फेमस है। चलो रिपीटेड ना भी आए तो भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको यह तो पता लगेगा कि एसएससी किस प्रकार के क्वेश्चन और किस टॉपिक से ज्यादा पूछती है दोस्तों। ठीक है, तो मैं आपको एक ही किताब यहां पे रिकमेंड करना चाहूंगा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, वो है घटना चक्र। दोस्तों एग्जाम तक मान लीजिए आपने लूसेंट भी नहीं पढ़ी है, आपने जीके में कुछ भी तैयार नहीं किया है, अगर आपने अकेले इस घटना चक्र को 10 बार आराम से पढ़ लिया ना, क्वेश्चन है उसी के नीचे आंसर है और आंसर के नीचे एक्सप्लेनेशन भी है, वो क्वेश्चन फिर कभी नहीं बोलोगे आप दोस्तों। अगर आपने इस किताब को भी 10 बार पढ़ लिया ना अकेले इस किताब को, और एग्जाम में 40 क्वेश्चन करंट अफेयर के अलावा 40 क्वेश्चन अगर जीके से आते हैं, तो यकीन मान के चलिए कि 30 क्वेश्चन आपको इसी किताब से मिलेंगे, क्योंकि एग्जाम एसएससी करवा रही है और एसएससी जितने भी एसएससी ने आज तक जितने क्वेश्चन पूछे हैं अपने एग्जाम में, चाहे वो एसएससी सीजीएल, सीपीओ, एमटीएस, जिस भी एग्जाम में एसएससी ने जीके पूछी है, उन सभी क्वेश्चंस का कलेक्शन इस किताब में दे रखा है। किरण है वो क्यों रिकमेंड नहीं कर रहा हूं, पहली चीज तो ये है उसके आंसर पीछे दे रखे हैं, पहले आपको 400-500 क्वेश्चनों के पीछे जाना पड़ेगा अपने हर आंसर को चेक करने के लिए, एक्सप्लेनेशन उसके भी पीछे दे रखा है। और किरण में क्या है कि एक ही क्वेश्चन कई बार रिपीटेशन आपको मिलेगा दोस्तों, हमें एक ही क्वेश्चन बार बार रिपीटेशन नहीं करना, हमें पूरा ही कलेक्शन एक बार करना है दोस्तों। बात आ रही समझ में? तो ऐसे में दोनों में जो बेस्ट किताब हो जाती है वो आपकी घटना चक्र हो जाती है। कई बच्चे आप में से कहेंगे सर हमारे पास लूसेंट की ऑब्जेक्टिव है। हाँ, लूसेंट की ऑब्जेक्टिव अच्छी किताब है, लेकिन उसमें केवल क्वेश्चन है और उसका आंसर की दे रखा है, भाई पहले का ए दूसरे का बी, इससे आपको कुछ भी याद नहीं होता है।
क्योंकि जब तक आप उस क्वेश्चन का एक्सप्लेनेशन नहीं पढ़ेंगे, व्याख्या नहीं पढ़ेंगे, तब तक आपको समझ में ही नहीं आएगा कि इस क्वेश्चन का आंसर ये क्यों है और ये क्यों नहीं है दोस्तों। तो ऐसे में इन तीनों किताब में जो सबसे बेस्ट किताब है वो है एसएससी घटना चक्र। ठीक है, लेटेस्ट आपको लेके आनी है, नहीं है तो दो सौ ढाई सौ रुपए में आप गरीब नहीं हो जाओगे। जाइए मार्केट, किताब को लेके आइए और एग्जाम तक कम से कम दस बार इस पूरी किताब को खत्म करके आपको जाना है। आप यकीन मान के चलिए आपका परफॉर्मेंस बहुत अच्छा होगा, कॉन्फिडेंस भी आपका हाई लेवल पर रहेगा दोस्तों। ठीक है, अगर आप ऑनलाइन परचेज करना चाहते हैं तो इस किताब का जो लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, जाके क्लिक कीजिए और ऑर्डर कर सकते हैं दोस्तों। ठीक है, तो बस इतना ही कहना चाहूंगा कि ये किताब आपके पास होनी चाहिए। इस किताब को घोट कर पी जाओ अगर एग्जाम में जीके में अच्छा स्कोर करना चाहते हैं। लूसेंट तो आपको पढ़नी ही पढ़नी है, जो थ्योरेटिकल किताब है ना वो एक बार पढ़ के फिर आपको ये पढ़ना है। अगर वो आपने पढ़ ली है तो आप पढ़ने की आवश्यकता नहीं है, केवल इस किताब को बार बार रिपीट कीजिए। लेकिन अगर आपने लूसेंट कवर नहीं किया तो पहले लूसेंट को कवर करके आइए, फिर इस किताब को पढ़िए, आपको डबल फायदा यहां पे होगा दोस्तों। ठीक है, एग्जाम तक ये किताब कम से कम आपकी दस बार रिपीट होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है, तो आपको ये Video कैसा लगा हमें जरूर बताएं, कुछ सीखने को मिला या नहीं मिला ये भी हमें जरूर बताएं, और Video को Like करें, share करें और चैनल को subscribe करें दोस्तों, और बेल आइकन को भी प्रेस करें अगली Video के नोटिस के लिए दोस्तों। और हमारे सब्सक्राइबर पिचहत्तर हजार पार कर गए हैं, उसके लिए आपके सपोर्ट, आपके प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले Video में, तब तक के लिए गुड बाय।